हैलो एवरिवन, वेलकम टो बर यूटुब चैनल, सट्राइड यूर नॉलेज, मैं होब को दोस्त विशाल, आज हम कवर करेंगे 28 फेबररी के इंपोर्टन ग्रेंट अफेज, चलो फिर आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं, आज का हमारा पहला कॉशन है, तो किस प्लेयर ने फीफा फुटवाल अवार्ज 2022 में बेस्ट मैन का फुटवालर अवार्ड जीता है, और बेल्ड कप बिनिंग केपटन लाइनल मैसी ने बेस्ट फुटवालर अवार्ड जीता है, तो बेस्ट गोलकीपर अवार्ड दिया गया है मिलैनो मार्टिनेज को और बेस्ट फीफा बूमेंज प्लेयर अवार्ड जीता है अलेक्सिया पुतलेश ने तो स्पेनिश पैराडामींटा इनिटनाशनल टूर्नामेंट में किस प्लेयर ने इ 활 किमनोंतो जीता है प्रमोध बगत तो पेरा बैडमिंटन इंटर्नेशनल टूर्नमेट स्पेन के विक्टोरिय में एजोजित की गई थी तो फिकी के दौरा नहीं सेक्रेटरी जेनरल के रूप में किसे अपोइंट किया गया है यह उप्शन शलेश पाथक B. अरुन कुमार C. जैन्त सेना D. अजय कुमार परमार तो इस क्वेशन का करेक्ट आंसर है एउप्शन शलेश पाथक दी फैडरेशन आफ इंडियन चैंबर्स आफ कमर्स एन इंडस्ट्री हैज अपोइंटेड फॉर्मर आइएस ओफिसर शलेश पाथक अज इस न्यू जैनल सेकरेटरी तो फिकी ने फॉर्मर आइएस ओफिसर शलेश पाथक को ने जैनल सेकरेटरी के रूप में अपोइंट किया गया है फिकी बाज स्टैबलिश इन डा इयर 1927 इट इस द ओल्डेस्ट अपेक्स ट्रेड ओर्गनाइएशन इट्स हैड्गोटर आर लुकेटेड इन न्यू देलिए तो फीकी इस्टैबलिश किया गया था 1927 में और ये oldest अपिक स्ट्रीड और्गनेज़िशन है इसका हैड़कॉर्टर है निव देली में नेक्स्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट्ट् इकसाइस बी और गनेस इन बेच चांटरी तो मल्टी लैटरल कोब्रा बारियर एकसाइस किस चांटरी में और गनेस की जाएगी A option UK, B option India, C option Japan, D option Australia तो इस question का correct answer है A option United Kingdom नेक्स question है तो इंडिया प्रेजिडेंसी के अंडर फर्स्ट मीटिंग आफ बुमेंड 20 किस city में अजोजित की गई थी A option Jaipur, B option Udaypur, C option Chitoolgad, D option Sambaji Nagar तो इस question का correct answer है D option Sambaji Nagar The theme of the meeting, Pursuit of Gender Equality, Equity and Dignity for Movement Lead Development G20 in News Jood 20 India Summit, Maharaja Sayaji Rao University फॉर्स्ट मीटिंग आफ फाइनेस मिनिस्टर एंड सेंट्रल बैंक गुवर्नस बैंकलोरू G20 ग्लोबल टेक्स समिट विशाका भटनम फॉर्स्ट जीट्वांटी कल्चर बर्किंग गूरूब मीटिंग MP कुजारो तो इससे शुरू की गया है सी ओप्षिन औरंगाबाद में नेक्ट्स क्यांट्स क्याइशन है कि औरम आप्षिन द् known गृत्वुर्स वेस्ट बंगाल फे उप्षिन असाम द ऑप्षिन मनिपूरू तो इस में यह अंसर हम दो option मनिपूर, about मनिपूर, मनिपूर founded हुआ था 21st January 1972 को मनिपूर की capital है इंफल, मनिपूर के CM है एंड बिरेन सिंग और गवर्नर है अंसुया UK, important national park, कैबूल लमजाओ national park, only floating park in the world, next question है, the ministry of आयूश has organized a चिंतन शिविर for आयूश in the state, तो ministry of आयूश ने किस स्टेट में आयूश के लिए चिंतन शिविर organize किया है, यह option हिमाचल परदेश, B option best बंगाल, C option असम, D option बिहार, तो इस question का correct answer है C option असम, about असम, असम के capital है देशपूर, असम के CM है हिमानता बिस्व सर्मा और गवर्नर है, गुलाब चंद कटरिया, माजूली आयलेंड इल्ड़ इल्ड़ इस दा वर्ल्ड लाज़ेस्ट रिवर आयलेंड लोकेटेड आंदा ब्रंपुतरा रिवर इन असम, important national park, काजी रंगा national park, नामेरी national park, मानस national park, डिबरू साइकोबा national park, ओरन national park, दिहांग पतिकाई national park next question है, North East India's first compressed biogas plant project has been inaugurated in this state, तो North East India का first compressed biogas plant project किस state में inaugurate किया गया है, A option Tripura, B option Best Bangal, C option Assam, D option Manipur, तो इस question का correct answer है, C option Assam, inaugurated Assam CM, हिमात बिस्व सर्मा, और किस district में inaugurate किया गया है, Assam की काम रूप district में, next question है, which state UT has been chosen by India Today Tourism Survey for the Best Advanced Tourism Award, तो India Today Tourism Survey के द्वारा Best Advanced Tourism Award के लिए, किस जूटी, जा state को choose किया गया है, E option Jammu and Kashmir, B option Gujarat, C option Himajal Pradesh, D option Punjab, तो इस question का correct answer है, E option Jammu and Kashmir, important February days, आप revise कर लेना, तो आज के important current affairs की वीडियो बस इतने तकी थी, मिलते हैं विशाल आपसे next वीडियो में, हर रोज कुछ नया सिकते रहो, और अपनी field में आगे बढ़ते रहो, thank you,